Excel Infotech में आपका स्वागत है। मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस तरीके से Tally Prime के अंदर Receipt Voucher की एंट्री पास कर सकते हैं। Receipt Voucher क्या है और उसमें ट्रांजैक्शन कैसे रिकॉर्ड करते हैं, आइए जानते हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि आप किस तरीके से purchase vouchers, sales voucher without inventory, साथ ही आप C G S T, S G S T, U T G S T, I G S T के साथ इस ट्रांजैक्शन को कैसे कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि हमने आपको इस वीडियो में बताया था। हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि सिर्फ वीडियो देखने से लाभ नहीं होगा। अगर आप इस वीडियो का सही लाभ लेना चाहते हैं तो जैसा कि आपको वीडियो में समझाया गया है, ठीक उसी तरह से दो या फिर तीन बार प्रैक्टिकल ज़रूर करें। हम एक बार फिर से Receipt Voucher के बारे में समझ लेते हैं। जब व्यवसाय में नकदी या बैंक के माध्यम से व्यवसाय का स्वामी कोई पूंजी लाता है या किसी ग्राहक से पेमेंट या एडवांस प्राप्त होता है या किसी अन्य कारण से प्राप्ति होती है, तो इस तरह के ट्रांजैक्शन को Receipt Voucher में रिकॉर्ड किया जाता है। यहाँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि Cash सेल से प्राप्त होने वाली कोई भी राशि यानी प्राप्ति इस वाउचर में नहीं आएगी। उसका कारण है कि टैली ने सेल्स के लिए अलग से वाउचर बनाया है। transactions को रिकॉर्ड करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातें फिर से दोहरा लेते हैं कि जब भी कोई ट्रांजैक्शन होता है तो उसे रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि आप यह पहचानें कि ट्रांजैक्शन किस वाउचर में रिकॉर्ड होगा और साथ ही किसी भी ट्रांजैक्शन को देखकर कैसे पहचानें कि उसे टैली में किस वाउचर में रिकॉर्ड करना है। और क्योंकि टैली में हम जर्नल के स्थान पर वाउचर का उपयोग करते हैं तो यहाँ पर भी जर्नल के नियम लागू होंगे। सबसे पहला नियम है, आप transactions सामने रखकर यह देखें कि प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं, उनका नाम क्या है या उनका क्या नाम दे सकते हैं। दूसरा है, दोनों खाते किस प्रकार के हैं, जैसे पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट या फिर नॉमिनल अकाउंट। और तीसरा है कि इन दोनों खातों के बारे में गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग क्या कहते हैं, यानी इनमें से कौन सा अकाउंट डेबिट होगा और कौन सा अकाउंट क्रेडिट होगा। हमारा पहला ट्रांजैक्शन है कि एक अप्रैल को हम व्यापार प्रारंभ करने के लिए एक लाख रुपए का नगद यानी Cash पूंजी कैपिटल लाए अब हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं। ट्रांजैक्शन को ध्यान से देखें, यहाँ पर नकदी आई है, ये हुआ एक खाता। अब दूसरा खाता देखते हैं। नकदी कौन लाया है? हम, यानी व्यापार का स्वामी नकदी लाया है। जैसा कि हमने कैपिटल की परिभाषा में आपको बताया था कि व्यापार का स्वामी यानी ऑनर जो रुपया, माल या संपत्ति व्यापार में लाता है या लगाता है तो यह उसकी पूंजी कहलाती है। तो ये हुआ हमारा दूसरा खाता, यानी इस ट्रांजैक्शन से प्रभावित होने वाले दो खाते हैं। सबसे पहला है नकदी यानी कि Cash अकाउंट और दूसरा है पूंजी यानी कि कैपिटल अकाउंट। तो हमारा दूसरा सवाल है कि खाते किस प्रकार के हैं। इसका निर्णय आप टाइप्स ऑफ अकाउंट की डेफिनेशन को ध्यान में रखते हुए कर सकते हैं और इसकी डिटेल वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ अकाउंट के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि नकदी का जो खाता है वो हमारा रियल अकाउंट है और पूंजी यानी कि कैपिटल का खाता हमारा पर्सनल अकाउंट है। अब तीसरा सवाल है कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा खाता क्रेडिट। देखिए, पूंजी आई यानी प्राप्त हुई, इसे देने वाला है कैपिटल जो कि पर्सनल अकाउंट है। और पर्सनल अकाउंट्स के लिए रूल्स ऑफ अकाउंटिंग है कि पाने वाले को डेबिट करो और देने वाले को क्रेडिट करो, यानी debit the receiver and credit the giver. इसका मतलब ये हुआ कि कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा। अब हम देखते हैं दूसरा अकाउंट कि व्यापार में Cash आया है और Cash हमारा है रियल अकाउंट। रियल अकाउंट के लिए गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग है कि जो वस्तु व्यापार में आए उसे डेबिट करो, यानी डेबिट वर्ड्स कम्स इन। इसका मतलब ये हुआ कि Cash अकाउंट डेबिट होगा। तो चलिए टैली में इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लेते हैं। जैसे हम टैली में एंट्री करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर आपको दिखाई देगा गेटवे ऑफ टैली, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको मास्टर्स का दिखाई देगा, जिसके बारे में हम डिटेल वीडियो बना चुके हैं और इसके बारे में आपको बता चुके हैं, जिसके अंदर हमने आपको लेजर क्रिएशन करना, अल्टरेशन करना और डिलीट करना बता दिया है। अब इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर ट्रांजैक्शन में सबसे पहले ऑप्शन वाउचर्स की। तो यहाँ पर आपको वाउचर्स पे क्लिक करना है, या तो आप अपने कीबोर्ड से वी प्रेस कर सकते हैं या तो फिर आप इसे सेलेक्ट करके एंटर भी प्रेस कर सकते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको Receipt Voucher आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपके सामने यहाँ पर Receipt Voucher ना नजर आए तो राइट साइड में आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर सभी वाउचर्स दिखाई देंगे और उनके आगे उनकी शॉर्टकट कीज भी आपको दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Receipt Voucher की यहाँ पर जो शॉर्टकट की है वो F6 है। तो यहाँ पर आप F6 दबा करके Receipt Voucher को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन करने से पहले आपको कुछ बातें चेक कर लेनी चाहिए ताकि आपको आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है F12। F12 प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर शो मोर कॉन्फ़िगरेशन का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर ये एक्टिवेट नहीं है तो आपको अपने कीबोर्ड से बैक स्पेस दबाना है। बैक स्पेस दबाने के बाद यहाँ से आपको इसे येस कर देना है और यहाँ पर प्रेस करना है एंटर।
जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा use credit and debit instant to buy during voucher entry. इसको यहाँ पर आपको येस रखना है और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा skip the date field during voucher creation. इसको आपको यहाँ पर नो रखना है। यहाँ दिखाई पड़ रहे सभी ऑप्शंस के बारे में हम आगे बात करेंगे। यहाँ पर आपको सिंपल कंट्रोल ए करके इसे सेव कर देना है। आइए अब दूसरी बात चेक कर लेते हैं। यहाँ राइट साइड में आप देखेंगे आपको चेंज मोड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। या तो आप कंट्रोल प्लस एच प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला ऑप्शन है डबल एंट्री और दूसरा है सिंगल एंट्री। यहाँ पर हम जो एंट्री पास करने वाले हैं वो डबल एंट्री पास करने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको डबल एंट्री को सेलेक्ट करके रखना है और यहाँ पर आपको प्रेस करना है एंटर। अभी हमने जितनी भी चेंजेस की है इन सभी का प्रभाव हमारे सभी वाउचर्स पर तब तक रहेगा जब तक कि हम फिर से कोई चेंजेस ना कर लें। अभी आप देख सकते हैं हम फिलहाल डेट पर हैं। यहाँ पर आपको जिस तारीख में जो भी वाउचर क्रिएट करना है वो तारीख आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे फर्स्ट अप्रैल ही रहने देंगे। हम यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेजर क्रिएशन का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, क्योंकि हमने बिल्कुल फ्रेश कंपनी ली है, हमने कोई भी लेजर यहाँ पर क्रिएट नहीं किया है। तो यहाँ पर आप क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और या तो फिर आप अपने कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ सी भी प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडिट आपको ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हमें उस पार्टी का लेजर क्रिएट करना है जिससे हम पैसे ले रहे हैं, जैसे किसी पार्टी का अकाउंट, कैपिटल अकाउंट या फिर इनकम अकाउंट हो सकता है। तो यहाँ पर हमें कैपिटल का लेजर क्रिएट करना है और लेजर क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको ऑल्ट सी प्रेस करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है कैपिटल अकाउंट। इसके बाद अंडर ऑफ डाल देंगे आप इसे कैपिटल अकाउंट के, कंट्रोल ए करके आप इसे सेव कर देंगे। जितना भी अमाउंट था वो अमाउंट यहाँ पर आप टाइप कर देंगे। तो यहाँ पर हम एक लाख रुपए डाल करके एंटर प्रेस कर देते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा अकाउंट है वो डेबिट हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं Cash का लेजर आपको दिखाई दे जाएगा। बेसिकली Cash का और प्रॉफिट एंड लॉस का जो लेजर होता है वो टैली में बाय डिफॉल्ट पहले से ही क्रिएट होता है, यानी इसे बनाने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आपको Cash को सेलेक्ट करना है और एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे आपका यहाँ पर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो गया और Cash अकाउंट यहाँ पर डेबिट हो गया। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आप देखेंगे नरेशन में आपने जो भी एंट्री यहाँ पर पास की है उसका संक्षिप्त विवरण आप यहाँ पे दे सकते हैं। यहाँ पर हमने लिखा being rupees one lakh cash brought in the proprietor as capital और उसके बाद हम इसे यहाँ पर एंटर करके सेव कर देंगे। चलिए अब हम देखते हैं दूसरा ट्रांजैक्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मई को हमने कोई माल किसी व्यक्ति को मोहन ट्रेडर्स से दिलवाया था। मोहन ट्रेडर्स ने हमें उसका कमीशन रुपीस फाइव थाउजेंड का चेक द्वारा प्राप्त हुआ, जो हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के खाते में डिपॉजिट किया।
अब देखते हैं इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं। देखिए यहाँ पर कमीशन प्राप्त हुआ है तो एक खाता है कमीशन रिसीव्ड का, दूसरी बात कमीशन किस तरह से प्राप्त हुआ है, Cash के माध्यम से या बैंक के माध्यम से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें पैसा मिला है Cheque के माध्यम से और Cheque हमारा बैंक में जमा होगा। तो यहाँ पर हमारा जो दूसरा खाता होगा वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होगा। अब हमारा दूसरा सवाल है कि खाते किस प्रकार के हैं। तो देखिए कमीशन रिसीव का खाता नॉमिनल अकाउंट है और बैंक का खाता पर्सनल अकाउंट है और इसे कंफर्म करने के लिए आप लिस्ट ऑफ अकाउंट पर जा करके इसे चेक कर सकते हैं। और अब हमारा तीसरा सवाल है कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा खाता क्रेडिट। अब देखिए कमीशन प्राप्त हुआ क्योंकि यह नॉमिनल अकाउंट है और नॉमिनल अकाउंट्स के लिए गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग है कि सभी आमदनी एवं लाभों को क्रेडिट करो, यानी credit all incomes and gains. तो उस हिसाब से हमारा कमीशन अकाउंट क्रेडिट होगा। अब हम देखते हैं दूसरा खाता जो कि बैंक का है, यानी पाने वाला बैंक है और ये पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट के लिए गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग है पाने वाले को डेबिट करो, यानी डेबिट द रिसीवर. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन दोनों खातों पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। कमीशन प्राप्त हो रहा है मतलब कमीशन अकाउंट का बैलेंस बढ़ेगा और कमीशन की राशि बैंक में जमा होगी तो बैंक का बैलेंस भी बढ़ेगा। गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के हिसाब से हमने यहाँ पर जो भी निर्णय लिया है वो सही है। चलिए अब टैली में इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करके देखते हैं। वाउचर क्रिएशन पर जाने के लिए एक तरीका और है, उसके लिए आपको या तो माउस के जरिए यहाँ पर गो टू वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं और या तो फिर ऑल्ट के साथ जी प्रेस कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा क्रिएट वाउचर। इसे सेलेक्ट करके आप एंटर प्रेस करें तो आप देख सकते हैं रिसिप्ट वाउचर आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। यहाँ पर हम आपको एक महत्वपूर्ण बात बता दें, गो टू स्क्रीन की सहायता से वाउचर में तब जाना ज़्यादा उपयोगी है जब आप टैली में कहीं कोई काम कर रहे हैं, जैसे आप कोई वाउचर बना रहे हैं या तो कोई आपने रिपोर्ट ओपन कर रखी है, उसी बीच आपको कोई नया वाउचर क्रिएट करना हो तो गो टू की सहायता से आप बिना अपने काम को बंद किए बिना कोई नया वाउचर यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। चलिए अब टैली में इस ट्रांजैक्शन को यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं Receipt Voucher की ही विंडो आपको दिखाई दे रही है, क्योंकि अभी इससे पहले हमने Receipt Voucher का यहाँ पे उपयोग किया था। और साथ के साथ आप यहाँ पर देखेंगे सीरियल नंबर भी दो आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि हमने एक ट्रांजैक्शन रिसिप्ट की यहाँ पर पहले ही कर रखी है। अगर Receipt Voucher आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, यानी Receipt Voucher यहाँ पर नहीं आ रही है, तो यहाँ पर आप F6 दबा करके Receipt Voucher में पहुंच सकते हैं। यहाँ पर आपको वाउचर की डेट डालनी है, तो हम यहाँ पर वाउचर की डेट डाल करके एंटर प्रेस करेंगे। क्रेडिट में जिससे या जिस बिहाफ पे प्राप्ति हुई है उसका लेजर यहाँ पर क्रिएट करें।
तो इसके लिए हम यहाँ पर क्रिएट वाले सेक्शन पर जाएंगे और यहाँ पर टाइप करेंगे कमीशन रिसीप्ट और एंटर प्रेस करके इसे हम डाल देंगे डायरेक्ट इनकम में। डायरेक्ट इनकम में डालने के बाद यहाँ पर आपको कंट्रोल ए करके इसे सेव कर देना है। यहाँ पर आपको अमाउंट टाइप करना है, तो यहाँ पर हम अपना अमाउंट टाइप कर लेते हैं और इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपको डेबिट का एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा और डेबिट में आपको यहाँ पर उस बैंक का लेजर क्रिएट करना पड़ेगा जिस बैंक में आपने पैसे को डिपॉजिट किया है। तो यहाँ पर हम क्रिएट वाले सेक्शन पर एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम लेजर क्रिएट करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए अंडर ऑफ इसे बैंक अकाउंट डालेंगे और यहाँ पर आप बैंक की सारी डिटेल फिल करके यहाँ पर आप इसे सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेबिट एंड क्रेडिट साइड दोनों ही तरफ आपको सेम अमाउंट दिखाई दे रहा है। जो अमाउंट हमने क्रेडिट साइड में डाला था वही सेम अमाउंट आपको डेबिट साइड में भी दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं आपके सामने बैंक एलोकेशन की विंडो आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगी और यहाँ पर आपने जिस माध्यम से पैसे को लिया है वहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। अगर यहाँ पर ये माध्यम ना आए तो यहाँ पर आपको स्पेस प्रेस करना है और स्पेस प्रेस करते ही आप देख सकते हैं और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। तो फिलहाल हमने यहाँ पर जो पेमेंट रिसीव की है वो चेक के माध्यम से रिसीव की है। तो यहाँ पर हम चेक और DD को सिलेक्ट करेंगे, अमाउंट रहने देंगे, एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर आपको इंस्टेंट नंबर टाइप करना होगा, यानी अपना चेकबुक का जो नंबर होगा वो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। तो हम यहाँ पर चेकबुक का नंबर टाइप कर लेते हैं। चेकबुक नंबर टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको वो डेट सेलेक्ट करनी है जिस डेट का चेक आपको यहाँ पर मिला है। तो इसे सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको बैंक का नाम देना है जिस बैंक का चेक आपको यहाँ पर मिला है। तो यहाँ पर अगर आप कुछ टाइप करने की कोशिश करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे वो टाइप नहीं होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको स्पेसिफाई बैंक का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको इसे सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करना है और एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको बैंक का नाम देना है। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं HDFC bank, यानी HDFC bank का चेक हमें यहाँ पर रिसीव हुआ था। हमने इसको सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया है और नरेशन में आप यहाँ पर नरेशन टाइप कर सकते हैं, being commission receive from Mohan traders white cheque number eight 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 deposit in SBI। और इसके बाद यहाँ पर आप इसे एंटर एंटर करके एक्सेप्ट कर लीजिए। आइए शॉर्ट में एक और ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करके देख लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे 2 मई 2023 को हमारे कस्टमर आदित्य कॉरपोरेशन ने हमें माल का ऑर्डर देते हुए रुपए दस हजार नगद एडवांस दिए। देखिए इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं, पहला है आदित्य कॉरपोरेशन और दूसरा है cash account. Aditya corporation personal account है और Cash अकाउंट रियल अकाउंट है। गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के हिसाब से देने वाले का खाता यहाँ पर क्रेडिट होगा, यानी आदित्य कॉरपोरेशन का अकाउंट यहाँ पर क्रेडिट होगा। तो यहाँ पर आप आदित्य कॉरपोरेशन को क्रेडिट करेंगे और इसी तरीके से यहाँ पर जो हमारा Cash अकाउंट होगा वो यहाँ पर डेबिट होगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको डेट डालनी है, यहाँ पर आपको पार्टी का नेम सेलेक्ट करना है और यहाँ पर हमें इसका लेजर क्रिएट करने के लिए यहाँ पर आपको क्रिएट पर जाना है, एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आपको आदित्य कॉरपोरेशन का एक लेजर क्रिएट करना है। अब आदित्य कॉरपोरेशन हमारा कस्टमर है तो उस हिसाब से हम इसे अंडर ऑफ डाल देंगे सन्ड्री डेबिटर के और यहाँ पर इसे कंट्रोल ए करके एक्सेप्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम अमाउंट टाइप कर लेंगे। अमाउंट टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल वाइज डिटेल की आपको यहाँ पर एक विंडो दिखाई दे रही है। इसका क्या उपयोग है इसके बारे में भी मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, आप हमारी Tally Prime की सीरीज में जाकर के इसे देख सकते हैं। अब यहाँ पर या तो इसे ऑन अकाउंट सेलेक्ट करके आप आगे बढ़ जाएं या तो फिर बैक स्पेस के माध्यम से आप वापस से बैक Receipt Voucher पर आ जाएं। यहाँ पर आपको F11 प्रेस करना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने कंपनी फीचर का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर आपको अनेबल बिल वाइज एंट्री को यहाँ पर नो कर देना है और इस चेंज विंडो को यहाँ पर इसे कंट्रोल ए के माध्यम से एक्सेप्ट कर लें। ऐसा करने पर जब आप आगे काम करेंगे तो बिल वाइज डिटेल की विंडो आपके सामने दिखाई नहीं देगी। तो यहाँ पर हम इसे एंटर प्रेस करते हुए वापस से अमाउंट डालेंगे। यहाँ पर आपको डेबिट ही रहने देना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है Cash अकाउंट। Cash अकाउंट को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करके इसे यहाँ पर नरेशन देते हुए सेव कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने नरेशन दे दिया है, being advance receive against order Aditya corporation by cash, और उसके बाद हम इसे एंटर करके इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। अगर बिल वाइज डिटेल के ऑप्शन को जब तक आप समझ नहीं लेते तब तक आपको ऑन अकाउंट करके आगे बढ़ना है, या तो फिर कंपनी फीचर की मदद से आप इसे डिसेबल करते हुए आगे अपनी ट्रांजैक्शन कंटिन्यू कर सकते हैं। अभी हमने जो ट्रांजैक्शन की है इसको हम डे बुक में कैसे देख सकते हैं, तो इसके लिए आपको प्रेस करना है एस्केप। एस्केप प्रेस करते हुए आप यहाँ पर गेटवे ऑफ टैली पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपको डे बुक को सिलेक्ट करना है, या तो फिर आप अपने कीबोर्ड से दो बार डी भी प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दो बार डी प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास अभी यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर आपको F2 प्रेस करना है और F2 प्रेस करने के बाद यहाँ पर डेट्स को हटा करके एंटर प्रेस करना है। जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने जितनी भी ट्रांजैक्शन यहाँ पर की थी वो तीनों की तीनों ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। अब आपको यहाँ पर स्कैप करके बाहर आना है। बाहर आने के बाद आप यहाँ से बैलेंस शीट भी चेक कर सकते हैं। बैलेंस शीट पर जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कैपिटल अकाउंट में एक लाख रुपए आपको दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लायबिलिटी साइड में हमारा एक लाख रुपए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, जो कि हमारा कैपिटल अकाउंट है। और इसके अलावा आप देख सकते हैं एसेट साइड में हमारा यहाँ पर एक लाख पाँच हजार रुपए दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप Tally Prime के अंदर Receipt Voucher की एंट्री पास कर सकते हैं।